ऐसा तगड़ा तमाचा पड़ा अंकल सैम के, सबके सारे के सारे जितने भी थे, खास तौर से पेंटागन के, होश फाख्ता हो गए।
मोदी सरकार में फ्रांस के साथ भारत की दोस्ती एक नए लेवल पर पहुंच रही है।
फ्रांस इंडिया को एक बहुत बड़ी सपोर्ट देने जा रहा है।
अब ताजी खबर यह है कि Bharat France strategic defence partnership, इस पार्टनरशिप में एक और भी बहुत बड़ा कदम उठाया जाने वाला है,
फ्रांस और इंडिया स्ट्रेटेजिक डिफेंस पार्टनरशिप के लिए तैयार है।
आपको पता है France United Nation Security Council का परमानेंट मेंबर है, आपको पता है कि वो एटॉमिक पावर है, आपको पता है कि उसकी nuclear technology among the best in the world है,
जिसमें इमैनुअल मैक्रों सरकार भारत के साथ परमाणु हमलावर पनडुब्बियों यानी न्यूक्लियर अटैक सबमरीन्स के निर्माण पर भारत के साथ चर्चा, डिस्कशन और सपोर्ट करने के लिए भी तैयार है।
उसने बोला है कि हम भारत को न्यूक्लियर अटैक सबमरीन्स सपोर्ट करेंगे कंस्ट्रक्शन की, और बोला है कि 100% transfer of technology for 110 kilo newton thrust aircraft engine.
France ने, जो मैं जिसको बोलता हूं गहरे राज्य को पूरी तरह से चैलेंज करा है भारत के साथ।
फ्रांस कह रहा है सॉवरेन राइट होगी भारत की, यानी कि हम भारत को कंप्लीट ब्लूप्रिंट दे देंगे इंजन के, हम भारत के साथ बैठ के वो इंजन मैन्युफैक्चर भी करवाएंगे भारत के अंदर, भारत के अंदर बैठेंगे भाई, वो इंजन बनवाएंगे और वो इंजन आगे भारत को किसको बेचना है वो भारत का हेडेक है, हमसे कोई परमिशन लेने की आवश्यकता।
सब चीज उनको ऑफर किया है, साथ साथ उन्होंने उनको डिप्लोमेटिक, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सपोर्ट भी दिया है। वाई?
आपको पता है कि फ्रांस जो है उसने न्यूक्लियर सबमरीन्स के हवाले से फुल सपोर्ट दी है, जेट इंजन्स, अंडर वाटर ड्रोन्स वो कह रहे हैं कि हम इंडिया को देंगे। क्यों? अभी दो दिन पहले जब आपको ये पता चला होगा कि अमेरिका के अंदर जो न्यूयॉर्क की एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है उसने नरेंद्र मोदी के आने से पहले इंडिया के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं अजीत डोवल, उनके जो कोर्ट समन्स जो हैं वो निकाले और कहा जा रहा है कि ये इसकी जो वजह थी वो यही थी। आई थिंक फ्रांस इन चीज़ों को बड़ा केयरफुली देख रहा है। आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले कि फ्रांस ऑस्ट्रेलिया को न्यूक्लियर सबमरीन्स देना चाहता था और मुआहदा भी हो गया था, लेकिन अमेरिकन इसमें घुसे और उन्होंने उस मुआहदे को कैंसिल करवाया और कैंसिल करवा के उन्होंने कहा कि हम ये न्यूक्लियर सबमरीन्स आपको देंगे, ये और फ्रांस नहीं दे सकता आपको। आज फ्रांस ये चीज़ महसूस कर रहा है कि इंडिया जो है वो अमेरिका के बहुत करीब तो है, लेकिन अमेरिकन फ्रांस इंडिया को पुश कर रहे हैं। किस चीज़ पे पुश कर रहे हैं? वो जो पन्नू का इंसिडेंट था, तो ये दुख तो होता है कि ये क्या कर रहे हैं। अब अजीत डोवल जो है वो एक आपको पता है कि फ्रांस के एक डिप्लोमेटिक एडवाइज़र हैं एमनुअल बॉन, उनके साथ मुलाकात करने फ्रांस जा रहे हैं और।
मोदी साहब अमेरिकन को ये बता रहे हैं कि भैया ये जो आप लोग फ्रांस जा रहे हो, या मोदी साहब उनको ये बता रहे हैं कि ये जो आप करने जा रहे हो इसमें एक चीज़ को जहन में रखें, और वो क्या चीज़ जहन में रखें कि हम अगर आप हमें ज़्यादा तंग करेंगे, आप हमें ज़्यादा पुश करेंगे, तो आप इस चीज़ को जहन में रखिएगा कि हमारे पास और भी ऑप्शंस मौजूद हैं। और वो कौन सी ऑप्शंस मौजूद हैं? उन ऑप्शन में फ्रांस सरे फहरिस्त है। वो कहते हैं हम फ्रांस के पास चले जाएंगे। और वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं हम आपको न्यूक्लियर अटैक सबमरीन्स की कंस्ट्रक्शन में पूरी सपोर्ट देंगे, हंड्रेड परसेंट टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करेंगे। ठीक है जी।
फ्रांस ने बोला कि आपको चाहिए क्या ये बताइए, और फ्रांस ने बोल दिया डन। 30 सितंबर 1 अक्टूबर को अजीत डोभाल साहब जो कि एनएसए हैं भारत के, वो होंगे फ्रांस में। और दोस्तों फ्रांस में उन्होंने एक डील पे साइन करना जो कि फ्रांस ने ऑलरेडी ग्रीन लाइट कर दिया। फ्रांस ने बोला डन है हमारी तरफ से, और फ्रांस ने मीडिया को भी बता दिया कि हम भारत को ये चीज दे रहे हैं। हमने बात करी थी ना एएमसीए के बारे में, फिफ्थ जनरेशन फाइटर्स, उसका इंजन दे रहा है फ्रांस आपको, और complete transfer of technology. France कह रहा है सॉवरेन राइट होगी भारत की, यानी कि हम भारत को कंप्लीट ब्लूप्रिंट दे देंगे इंजन के, हम भारत के साथ बैठ के वो इंजन मैन्युफैक्चर भी करवाएंगे भारत के अंदर, भारत के अंदर बैठेंगे भाई, वो इंजन बनवाएंगे, और वो इंजन आगे भारत को किसको बेचना है वो भारत का हेडेक है, हमसे कोई परमिशन लेने की आवश्यकता नहीं है। क्यों इंपॉर्टेंट है ये? इसलिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों क्योंकि ब्रह्मोस के बारे में आपने सुना होगा, ब्रह्मोस मिसाइल आज की तारीख में भारत और रूस बना रहे हैं, लेकिन अगर आपको ब्रह्मोस मिसाइल किसी भी देश को बेचनी है आपको पहले रूस से परमिशन लेनी जरूरी है। आप बिना रूस की रिटर्न परमिशन के आप ब्रह्मोस किसी और देश को नहीं बेच सकते। और यहां पर फ्रांस कह रहा है कि सिर्फ टेक्नोलॉजी नहीं देंगे, आपके साथ बैठ के उसको पूरा बनाएंगे, एक एक चीज आपको हैंडओवर करेंगे, और उसके बाद आपको जिसको बेचनी है, जहां लगाना है, आपकी मर्जी, हमारा कोई लेना देना नहीं, हमने आपको दे दी। यह बात हो रही है फ्रांस के साथ। पूरी डील क्या है पहले मैं आपको समझाता हूं, फिर मैं आपको बताऊंगा। ये कैरम बोर्ड खेलते हैं, कैरम बोर्ड में कभी साइड में गोटी मार के अंदर कर देते हैं ना, ये है, पहले रानी अंदर करी फिर कवर अंदर करा। ये देखो क्या गेम हुआ भाई साहब। एनएसए अजीत डोभाल और डिप्लोमेटिक एडवाइजर इमैनुअल बॉन, ये फ्रांस के हैं। 30 सितंबर और 1 अक्टूबर को पेरिस में इनकी मीटिंग है, यानी कि 30 सितंबर को, यानी कि 29 सितंबर को डोभाल साहब जहाज पकड़ के पेरिस पहुंच जाएंगे। इमैनुअल मैक्रोन गवर्नमेंट ने बोला है कि state of the art nuclear attack submarines हम भारत को देंगे। स्टेट ऑफ द आर्ट। आपको पता है France United Nation Security Council का परमानेंट मेंबर है, आपको पता है कि वो एटॉमिक पावर है, आपको पता है कि उसकी nuclear technology among the best in the world है। उसने बोला है कि हम भारत को न्यूक्लियर अटैक सबमरीन्स सपोर्ट करेंगे कंस्ट्रक्शन की, और बोला है कि 100% transfer of technology for 110 kilo newton thrust aircraft engine.
एएमसीए के लिए, फिफ्थ जनरेशन फाइटर के लिए और अंडर वाटर ड्रोन। यानी कि कहने की बात यह, वो कह रहे हैं कि हवा में, पानी में, पानी के नीचे, हर डायमेंशन में हम भारत को सपोर्ट करेंगे।
ये एक ऐसा स्ट्रेटेजिक डिफेंस पार्टनरशिप है जिसके अंदर फ्रांस की तरफ से इंडिया को मदद दी जाएगी, फैसिलिटेट किया जाएगा, सपोर्ट किया जाएगा for the construction of nuclear attack submarines. ये एक बहुत बड़ी खबर है और ये फ्रांस की बहुत बड़ी सपोर्ट होगी इंडिया को। और ये एक ऐसे वक्त में हो रहा है कि जब ये कहा जा रहा है कि जिस वक्त इंडियन नेवी इसके लिए पूरे तरीके से तैयार है और मोदी हुकूमत की तरफ से ये भरपूर कोशिशें की जा रही थी कि इस तरह की स्ट्रेटेजिक डायलॉग, जो स्ट्रेटेजिक डिफेंस पार्टनरशिप है वो फ्रांस के साथ की जाए। तो देखिए, सिर्फ यही नहीं है बल्कि ये जो है कि फ्रांस आ, इंडिया को सपोर्ट करेगा कंस्ट्रक्ट करने के लिए न्यूक्लियर अटैक सबमरीन, सिर्फ सबमरीन नहीं, न्यूक्लियर अटैक सबमरीन्स हैं ये। उसी के साथ इस ऑफर में ये भी शामिल है कि 100% transfer of technology for 110 kilo newton thrust aircraft engines and under water drones will with full capabilities to India. तो देखिए, ये जो एक पूरा पैकेज है जो फ्रांस और इंडिया के बीच अब होने जा रहा है, जो कि इंडिया को बहुत स्ट्रॉन्ग करेगा और इंडियन नेवी को जो है वो आप देखेंगे कि कितनी इससे ताकत मिलेगी। देखें, अगर आप यूरोपियन कंट्रीज, यूरोप और इंडिया के ताल्लुकात रिलेशंस देखें तो बहुत ज़बरदस्त हैं। आप अमेरिका के साथ उनके रिलेशंस देख लें तो क्या ही बात है। आप मतलब कौन सा कंट्री है दुनिया का, रशिया के साथ देख लें, आप यूक्रेन के साथ देख लें, आप पोलैंड के साथ देख लें, आप अरब कंट्रीज़ के साथ देख लें, सऊदी अरेबिया, यूएई, वो कौन सा कंट्री है भाई जिसके रिलेशंस इंडिया से अच्छे ना हों।